हमको सीबिय दे दीजे उसका दुर्पयोग करना हो मैं मोदी अडानी और अमिस्था को दो घंटे में जेल में डाल दूँगा अज हम दिखाएंगे अपनी ताकत सराफ़त की ताकत कितनी है सत्य हमेसा जीतता है और सत्य हमेसा जीतेगा बेहत रोश और गुस्से से भरे हुएं और आज तमाम कारे करता यहां बारा बज़े जो है विरोत प्रदर्शन करने वाले थे और यहां से अपना जन सैलाब लेके आज बीजेपी दफ्तर का घेराफ करने वाले थे एक तरफ आप देख सकते हैं तमाम जो तैयारियां है वो पुलिस की तरफ से शुरू कर दी गई है बड़े संख्या में यहां पे आज पुलिस बल मौजूद है साथ ही रैपिट एक्शन फोर्स मौजूद है सभी लोग पूरी तैयारी के साथ यहां मौजूद है और बैरि उनका घोटाला करने वाले मोदी के मित्र अडानी पर मोदी जी खामोस हैं कोई कारवाई नहीं कर रहे हैं लाखों बच्चों का भविस्य से बनाने वाले मनी से सौधिया पर कारवाई कर रहे हैं यह पूरा देख रहा है दिली देख रही है और समय आने पर जनता इनको क्या लगता है कि इस गिरफ्तारी जिस बिना पे गिरफ्तारी हुई है क्या लगता है अब बेगुणा ही थाविट हो पाएगी मनीश शुदियाजी बेगुणा ही है उसमें साबित करने के लिए कुछ भी नहीं है करने दीजे, हमको CBA दे दीजे, उसका दुरूपयोग करना हो, मैं मोदी, अडानी और अमिस्सा को दो घंटे में जेल में डाल दूँगा और हमारे साथ इस वक्क अतिश्री जी मौजूद है, मैं माम लगातार जिस तरीके से बार बार जो है एक के बाद एक हवाला दिया जा रहा तो और अब मनीश शोदिया जी की गिरफतारी कर ली गई है, क्या कहना जाएं देखिए पूरा देश जानता है कि एक पोलिटिकल केस है, आम आदमी पार्टी की बढ़ती हुई लोगप्रियता के कारण मनीश सोदिया जी को गिरफतार किया गया है और आज ना से दिल्ली ना से देश बलकि विदेशों में रहते हुए भारती लोग भी सदमे में हैं कि एक ऐसा व्यक्ती जिसने लाखों गरी बच्चों को एक उमीद दी, लाखों गरी बच्चों को एक अच्छा भवेश दिया, जिसने ये संभव किया कि एक चपल की प्रदर्शन करने वाले थे लेकिन हम देख सकते हैं सड़क के दोनों तरफ बैरिकेट लगा दिया गया और हर बार की यही कहानी है, देखिए तो सिर्फ आप यह सड़क छोड़ी है, पूरी नई दिल्ली के इलाके को चावनी बनाया हुआ है, आप पांच साथ किलोमीटर क पुलिस वाले हैं, यह आम आदमी पार्टी का डर नहीं है, यह इस देश के आम आदमी का डर है, इस शहर के आम आदमी का डर है, क्योंकि उन्हें पता है, कि पूरी जंता देख रही है, कि कि इतना गलत हो रहा है, एक मनी सिसोदिया जी जैसे व्यक्ति को अगर जेल में डा जाए आने नहीं दे रहे थे वहां से बहुत ज़्यादा पुलिस है वहां पर शड़ा रस्ता बंद कर दिया पैदन निकलने की भी जगह नहीं है तो आ सकते हैं आप पार्टी ओफिस के लिए भी नहीं बड़ी मुश्किल आये हैं कहरें नहीं जाने देंगे तुम्हारा गार के लिए डर गया हैं यह वह इसलिए हमारे बढ़े ने ताव को जैलों में बंद करना चाहते हैं क्योंकि आपके सिक्षा पर बजटब लाने वाले थे क्योंकि दिल्ली के लिए तना बैतर कर रहे हैं तो वह हमारी ताकत पर चोट करना चाहे हैं हम जांडे देंगे अपना शिक्षा मंतरी चाहिए जो हमारे दिल्ली के लिए इतना अच्छा कर रहा है आगे आने वाले टाइम में वो देश के लिए भी अच्छा करेगा तो आप हमारे साथ एक पुरिश में मज़े दान सबात करते हैं सर आपने अभी एक नारा लगाया कि नकली गिरफ्तारी आपको क्यों ऐसे लग रहा है कि नकली गिरफ्तारी यह बिल्कुल नकली गिरफ्तारी जी मने इस स्वाधिया जी के घर आइडी ने शीपी आई ने गोच्छा पे मारे जब आ कुछ नहीं मिला उनके कंप्यूटर इनके मोबाहिल लेगें लेप्टॉप लेगें जब कुछ भी नहीं मिला तो आपकाई के गिरफ्तारी शगताय जिनका नाम तक नहीं जिनका नाया नाम तक नहीं है डिब्टी को कैसे बैवेएबल पोस्ट Тем क 순간 like तो दिल्य सरकार को फेल करने के लिए नहीं करने के लिए यह कोई बात नहीं अगर यह नहीं आने देते हैं वहीं लेड़ जाते रोट पे हम डरते नहीं लास्टेम कई सालों से पर दर्शन गुरायन के खिलाप यह सोचते बीजेपी के गुंड़ा कर दिया है जब हम आपने आएंगे शरीफ आदमी बस सबसे बड़ा हो जाता है आज हम परदान मंतरी हमारे साथ गलत करेगा तो परदान मंतरी के साथ क्या करेंगे अच्छा ही करेंगे तो दिया जी पे एक तरफ अरोप लगारी सरकार के रही हूंने कि शराबनीती में घोटाला किया है। कुछ नहीं करें वह साबूत कुछ भी करुजारी उनको बंद खर्ले कि लिए कुछ भी कर सकते हैं कोई ऐसा बात नहीं है वह बंद करने के लिए अरक लगाया जा़ हो कुछ नहीं कर रहे हैं अदानी उनका भाई है पार्लेमेंट में देखने हैं आप क्या अपोजिशन है क्या अदानी मोधी भाई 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 तो पार्लेमेंट में सब सही चिला रहे थे बिल्कुल यह इनकी रिष्टेदारी है आज उसकी कंपनिया बैठे जा रही है वर्ड में नंबर तीन पर था है आज 20 में नंमर से वी नीचे आ गया तो यह बैंको का पैसा खाया हुआ है अडानी ने भी घोटाला कराएं दिखाने के लिए कि भैंको का पैसा ना लोटाना पड़े इसलिए डानी का जी घठाव हागा तो गाता हो गया शेयर गिर के फलाना हो गया यह सारा लेकि उसी बागेंगे जैसे वो क्या नाम है वो एक पर्टी का राज है पंजाब में पार्टी आ गई है गुजरात में दस्तक दे दिये हमने इमाचल में दस्तक दे दिये अब देखिये लड़ाई मेडिया का धन्यवाद अब हमारी बाद जनता तक पहुचाईए और सच की अवाद दब नहीं सकते कभी भी लगातार एक के बाद एक सारे देखने को बलते पहले आम आदमी पाटी का मेयर नहीं बनने दिया जा रहा था जिस दिन मेयर का चुना हुआ फिर एमसीडी जो भवन है वहाँ पर मारपीट देखने को मिली ये बीजेपी की गुंडा गर्दी है क्योंकि बीजेपी को हार बरदास नहीं हो रही है पहले तो पंजाब फिर उसके बाद गुजरात में खाता खुल गया उसके बाद दिल्ली का एलेक्शन में देख लिया तो बीजेपी कही ना मारपीट के नजारे देखने को मिल रहे थे महिलाओं पर दिख रहे थे इस तरह की और आज एक सिक्षा मंत्री जो इतने बच्चों का भविश्य बना रहे हैं उनके साथ यह गलत क्या गया तो आज पूरी बच्चे जितने भी हैं उनके पैरेंस से लेके सारे लोग इस ती क्योंकि गाडियों से आने नी दे रहे हम लोग तो गाडिया चोड़के और पैदा लागाए है क्योंकि हम अमारे शिख्चा मंत्री के खिलाफ नहीं सुन सकते हैं जो हमारे बच्चों के लिए और देश के बारे में सोच रहे हैं यहां पर विकार करता मुझुद है उनसे बात करते हैं आपको पता है कि मनीश जी ने सिक्षा के छेत्र में जो काम किया है दिली में पूरे भारत में पूरे देश में उनका बज़रा है आज की डेट में अब यह लोग क्या कर रहे हैं पुरे देस में उनका बज़ पूच्छ था सवह ग् Smooth कोशीश की गई ती कहीज मुद्दा दब जाए इसलिए बज़ट का वहाना नहीं है आपको भी पता है कि बजटल होना है और बज़ट में हर माना फड़क है ख्याल रखना परता एक किchnोक क्या देना ऐक्सको क्या नहीं देना इसलिए उन्होंने समय मांगा था लेकिन ये सिक्षा को बंद करके सराव की तरफ ले जा रहे हैं समझे तो हो गई है अगर नहीं छूटते हैं नहीं साबित होता है कि वह बेगुना है तो आप लोगों का अगला कदम क्या होगा हम लोग अभी अपने पार्टी सिर्स नियुतित का इंतजार कर रहे ह वो लोग चेसा आदेश करेंगे उसके अनुसार काम करेंगे